It is with great pride and wholehearted support and appreciation for the vision that she has laid out for us. हम बोलना चाहेंगे स्पीकर महोदय कि हमारे यशस्वी और ओजस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत लगातार विकास की ओर अग्रसर है। स्कूल और विद्यालय में ही बापू के विचारों को पढ़ती आई हूँ और आज ये कहना चाहूँगी कि बापू के विचारों को अगर सत्य निष्ठा से कोई आगे लेकर के जा रहा है तो वो एनडीए की सरकार है। सर, बापू का विचार था कि गरीबों को मुख्य धारा से जोड़ा जाए और एनडीए की सरकार बखूबी ये कर पा रही है। देश में चार करोड़ से ज़्यादा पीएम आवास योजना की स्वीकृति, 12 करोड़ परिवारों में 55 करोड़ व्यक्तियों को पीएम आरोग्य योजना के तहत स्वास्थ्य बीमा मिला है। 25 करोड़ लोगों को मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी के बाहर लाया गया है सर, और 80 करोड़ आबादी को पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत लाभ लगातार मिल रहा है। एनडीए की सरकार ने बिना धर्म जात पूछे गरीबों का उत्थान किया है और उत्थान के लिए लगातार काम कर रही है। सर, हम बिहार से आते हैं और बिहार ने 2005 से लगातार एनडीए को बुलंदी और मजबूती दी है। बिहार में एक नेता, नियत, नेतृत्व और कड़ी निष्ठा से एनडीए बिहार को उसका गौरव और एक नया कीर्तिमान वहां पे विकास का गढ़ रहा है। हमारे पार्टी के नेता श्रद्धेय रामविलास पासवान जी ने लगातार बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के पद चिन्हों पे चलकर दलित, शोषित और वंचित वर्गों को आगे बढ़ाया है। आज हम बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की बात कर रहे हैं और उनका एक कोट पढ़ना चाहेंगे। I measure the progress of a community by the degree of progress which the women have achieved. सरकार ने वुमेन रिजर्वेशन एक्ट दे करके 33% आरक्षण दे करके संसद में महिलाओं के आवाज को ना सिर्फ बुलंदी दी है बल्कि उनके अधिकारों की भी लड़ाई लड़ी है। लखपति दीदी की योजना, उज्ज्वला दीदी, उज्ज्वला योजना और महिलाओं को मुद्रा लोन देकर के महिलाओं की आर्थिक स्थिति को मजबूत किया गया है। अगर आज हम आर्थिक स्थिति की बात कर रहे हैं तो हमें अर्थव्यवस्था की भी बात करनी चाहिए और देश आज विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और 2047 तक विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगी। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारत देश को विकास का एक व्यापक स्वरूप मिल रहा है। किसान सम्मान निधि के तहत किसानों को न्यूनतम राशि मिल रही है जिसके, जिससे उनकी स्थिति में बढ़ोतरी हो रही है और आत्मनिर्भर भारत का जो ये सोच है उससे भारत विश्व स्तर पर एक अपना पहचान बना रहा है। अगर हम विश्व स्तर की बात करें तो जी ट्वेंटी के न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन में 100% ग्लोबल कंसेंसस के साथ भारत आज एक विश्व, विश्व मित्र के रूप में स्थापित हो रहा है।
ऑनरेबल स्पीकर सर, एक युवा है और युवाओं का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। हम कहना चाहेंगे कि एनडीए की सरकार में the youth is being equipped with necessary skills and knowledge to face global challenges with initiatives like Skill India, Digital India and Startup India. Sir, Bihar के युवाओं की लगातार एक मांग रही है कि बिहार को विश्व राज्य का दर्जा मिले। बिहार का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, इसीलिए हम हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी से अनुरोध करेंगे कि इसके लिए अगर नीति आयोग में कुछ बदलाव किया जाए तो उस पर उनकी विशेष दृष्टि हो और बिहार को भी आगे बढ़ने का सामान्य अधिकार मिले। Sir, I am firmly convinced that with continuous efforts and visionary policies of the NDA government, Bihar will be an example for the development of the entire nation. I want to reaffirm our commitment and Lok Janshakti Party's commitment to NDA's leadership, और हम अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री चिराग पासवान जी को भी धन्यवाद देना चाहेंगे कि आज उनके वजह से बिहार के महिलाओं को और युवाओं को भी आवाज़ मिल रहा है। इस सदन की गरिमा और इस सदन के इतिहास को देखते हुए सर दो पंक्ति पढ़ना चाहेंगे। जो भरा नहीं है भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, जो भरा नहीं है भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, वो हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। धन्यवाद speaker sir, thank you.
Thank you, Shambhavi, for your maiden speech. Now, G. Thanuja Rani. Sushri.